दोस्तों ट्रंप के साथ उनकी दमदार कार दिपिस्ट भी सुर्खियों में रहती है ट्रंप अपनी सकार को लेकर इंडिया आये थे बेहत शांदार सुविदाओं से लैस इस कार पर बंप का भी कोई असर नहीं हो सकता आईए आपको अमेरिक राष्टपती ट्रंप की इस लेमोजिन के बारे में डीटेल में बताते हैं सेफटी के मामले में ये कार किसी टैंक से कम नहीं है ट्रंप की इस गाड़ी की खेमत 10 कर रोड रुपए है और इस कार की निर्मादा कंपनी है जनरल मोटर्स खास बात ये है किस कार में 8000cc का इंजन लगा है जो 800 BHP का पावर देता है इस कार के दर्वाजे 8 एंच मोटे हैं और बोइंग 747 के कैबिन के दर्वाजे जितने भारी हैं कार के दर्वाजे बंद होते हैं ये 100% दीट तक सील हो जाती है इस कार की बोड़ी को बनाने में स्टील, टाइटेनियम, अलुमीनियम और सिरमिक का इस्तिमाल हुआ है जो इसे बेहत मजबूत बनाता है यहां तक कि ये कार आग की लप्टों के बीच भी निकल सकती है दबीस्ट कार को ट्रक के चैसिस पर बना गया है कार के निचले हिस्से को सुरक्षित रखने के लिए चैसिस के नीचे पांच इंच स्टील प्लेट दी गई है ताकि लेंड माइन या बम प्लास्ट को सह सके वही कार के खिट्कियों में लगे ग्लास पॉली कॉर्बोनेट की पांच लेयर से बने है जो इसे बुलेट प्रूफ बनाते हैं केवल ड्राइवर साइड की विड़ो के ग्लास को ही तीन इंच तक नीचे किया जा सकता है वही कार के ड्राइवर का संपर्ख सीधे ट्रेकिन सेंटर से होता है ड्राइवर के लिए अलग से कैबिन होता है ताकि वो राष्टपती की गति वीडियो को न देख सके इस कार को चलाने का जिम्मा केवल सीक्रेट सर्विस की प्रशिक्षित कमांडो ड्राइवर के पास ही होता है जो कार को जरुवत बढ़ने पर तेजर अफ़तार कार को 180 डिगरे तक मोड सकता है माना जाता है कि वाइड हाऊस के पास कैडिले की बारह कौपी है इस कार में पीछे की तरफ प्रेजिडेंट कमपार्टमेंट दिया गया है जिसका पार्टेशिन क्लास से बना है और केवल प्रेजिडेंट ही इसे हटा सकते हैं उनकी सीट के पास एक सैटलाइट फोन लगा होता है जो पैंटागन और उपराश्ट्रपती से कनेक्ट होता है दे बीस्ट में आगे की तरफ नाइट विजन कैमरे लगे होते हैं साथ ही कार के अंदर राश्ट्रपती की सुरक्षा के लिए पंप एक्शन शॉटगन आश्ट्रपती के प्लड गृप से मेल खाता हुआ बलड बैंग दे बीस्ट में किसी भी आबात स्थिती से निवटने के लिए आक्सिजन सप्लाई की विवस्ता है कार के बूट स्पेस में आक्सिजन सप्लाई के साथ फायर फाइटिंग सिस्टम और स्मॉक स्क्रीन डिस्पेंसर दिये गए है इस कार के लंबाई 18 फीट उचाई 5.10 इंच है और वजन 64 से किलोग्राम है इसमें साथ लोग बैठ सकते हैं ये कार एक गैलन यानि तेन दश्मलाव साथ लीटर देल में 8 किलोमीटर तक का मायलेज देती है वहीं भारी भरकम होने के नाते इसकी टॉप स्पीड 100 किलोमीटर पती घंड़ा है और 0-60 किलोमीटर के रफ़तार पकड़ने में ये 15 सेकंड का वक्त लेती है इस कार के वजन से अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसे लाने ले जाने के लिए ताकतवर माल वाहक विमान C-17 ग्लोब मास्टर का इस्तिमाल किया जाता है तो दोस्तो ये कार है ना एक टम अदबुद मैंने तो जब इसके इन सब फीचर्स के बारे में जाना तो हैरान हो गया हम तो अपने कार में म्यूजिक सिस्टम भी सही हो तो उसको भी अदबुद समझते हैं तो सोचो जब किसे कार में इतनी सारी सुविदाएं हो तो क्या होगा दोस्तो आपको हमारे इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में क्या विचारा रहा है हमारे साथ शेयर जरूर करें धन्यवाद